आपका एक बंधन, एक समस्या, एक बकवास जो आपके आसपास के लोग जहलते हैं, उनमें से एक चीज खत्म होनी चाहिए, आप सब कुछ एक साथ नहीं छोड़ सकते, कम से कम एक छोड़ें, क्या आप ऐसा करेंगे? क्योंकि रूपांतरण के बिना, खोकला आध्यात्म, आध्यात्म की बात करना, आध्यात्मिक होने का दिखावा, देका रहें, कोई रूपांतरण होना ही चाहिए, है ना? क्रपे ऐसा कीजिए, ताकि जब तक आप जीए, लोगों को आपके साथ रहने में मज़ा आए, जब आप मरें तो उन्हें आपकी कमी महसूस हो, आपको जीवन ऐसे जीना चाहिए एक दिन, शंकरन पिल्ले की बीवी, नरास्ती, तो उसने सूप बनाया, और उसमें पांच चमच भरके अलग से मिर्च डाल दी और आकर उसे परोसा, वो बहुत गर्म था, जबर्दस गर्म, और वो देखना चाहती थी कि क्या होता है वो अपने हाथ मलने लगी, मगर वो अकबार पढ़ रहा था, वो बोली सूप तयार है, सूप तयार है, सूप तयार है वो हम हम करते हुए, अब भी अकबार पढ़ रहा था, फिर उसने देखना चाहा कि क्या ये उपाय काम करेगा, कि कहीं मिर्च पाउडर मिलावटी तो नहीं, कि कहीं ये कम तिखा तो नहीं है, तो उसने सोचा कि चक के देखते हैं और एक चमच भर के मूँ में रखा, उसक अब भी को देखा और कहा तुम रो क्यों रही हो, वो बोली, पता है पिछले साल मेरी मा मर गई, और उन्हें ये सूप कितना पसंद था, मैंने जब ये सूप बाउल देखा, तो मुझे मा की याद आ गई, और आसू आ गए, अच्छा ऐसा है, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हम सब कभी न कभी अपने माब आपको खो देते हैं, कोई बात नहीं, और शंकरन पिल लई, सूप के साथ फिर अकबार में घुज गया, और अकबार पढ़ते हुए उसने मूँ में सूप रखा, वो डाइनामाइट की तरह फटा, क्योंकि उसने पूरा चमच पिया था, उस वो बोला, नहीं, नहीं, मैं तुम्हारी मां के मरने पर नहीं रो रहा, मैं रो रहा हूँ, क्योंकि वो अच्छी मां चली गई, और तुम्हें यहां छोड़ गई यह जीने का तरीका नहीं है, जब आप जीएं तो लोग आपकी मौजूदगी से खुश हो, जब आप मरें तो वो आपको याद करें, अगर इसका उल्टा होता है, तो इसका मतलब है कि हम गलत तरीके से जी रहें, है ना?